हेलो गैज, वेलकम टो आवर चैनल, कैसे गैज, आप सब, I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे, तो गैज आज की वीडियो में हम वैक्स करेंगे, अंडर आम वैक्स करके दिखाऊंगे मैं अपने, तो मैं अपने अंडर आम रेजर से करती हूं वैसे तो, बट आज मैं वैक्स स वीडियो है तो इसलिए मैं वैक से कर रहे हूं तो गैस वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि यह ले लिया मैं बोड़ कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कर दो कि अब का तो गैस वैसे तो यह कोल्ड वैक सबट यह ऐसे नहीं लबती थोड़ी सी गरम करने पड़ती है तो इसलिए मैं इसको कर बियूं अब हुआ कि है यह कोड़ वैक्ष कि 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 अब कि अब कि गरंकर नेंगे इसको इसको दोनों तरह से लगा सकते हैं, थंडी भी लगा सकते हैं, मेरी थोड़ी सी पूरा नहीं होगे, तो गरम करनी पड़ेगी, अगर यह एकदम फ्रेश है, नहीं है, तो आप इसको बीना गरम करें लगा सकते हैं, बट यह जादा जादा लगते हैं, फिर वेस्ट हो जाती ह पर गरम करके लगाएंगे तो बहुत कम लगती है कि अगर रहा है कि अगर करते हैं देखिए पता नहीं इदर उदर बाल है कोई शेप ही निया कोई दर आ कोई उदर है कि यह देखिए बालों की शेप ही उल्टी सिद्धी है तभी मैं वैक्स भी निकरती ज्यादा तरह डर लगता है कि कभी कराव नहीं हो जाए कि यह दर तो एगा है कि और निकले ता भागा इसे वैक्स ठंडी होगी थी मैं फिर से करती हूं गराम इसे तोड़ा सा पाडर लगा लेंगे झान्यूत मागा लगता है कि यह भी ले उल्डय है तो गैस अंडर राम्स की वैक्सा के लिए से नहीं होती कभी उसको ऐसे इस तरह से पकड़ना पड़ता है तब जाके बाल निकलते हैं और मेरे तो बहुत पेन हो रही है पड़ लगा लित्ते हैं आगरम् फिर से पाउर लगाएंगे थोड़ाशा अब की बार सारे निकल गए हैं और जो बचे में उनको भी निकालेंगे हम यह थोड़ी स्कीन ऐसे हो जाती तो ऐसे लगता कि बाल निकले नहीं है बड़ यह देखिए अगर अगर वैक्स करते हैं तो सारी टैन भी हड़ जाती है तो वाई एक बार फिर से क्लीन करके मैं दूबारा से इसमें पाउडर लगाऊंगी और अब मैं इस पर लगाऊंगी फिर से पाउडर यह दिखिए यह देखिए गाइज एक तम क्लीन हो गया है फिसे साफ करेंगे अगर आप रेजर से करने तो आप कर सकते हैं बट वैक्स से अकेले से नहीं होएंगे काफी पेन हो रही है इसमें थोड़ा समय मॉस्चराइज लगाऊंगी बहुत ज्यादा पेन हो यह गाईज क्योंकि एकदम से खिच कर बाल नहीं आते हैं अकेले से झाव पेन कर दोगिए देखे पाफ कर घड कोई था देखेंगे घटियोो